हेल्व फिरंड्स विल्कॉम टू माँ चैनल फिरंड्स हाज जो पैटन लगे हो यह बोखती सुन्दर और नबारी Une इससे आप लेड़ी सॉक्स वगेरा बनाते हो तो उस कमें बना सकते हो बच्छों जूद्स में बड़ों कजूदु हम की मिलब सकते हो जेंट स्वेटर पर बना सकते हो, कार्डीगन पर बना सकते हो, किसी भी परजेक्ट पर अपलाई करेंगे तो बड़ा सुंदर लगेगा तो इसे बनाने के लिए फ्रेंट्स होने चाहिए तू-टू के मल्टिपल में स्टिचिस और डिजैन हमारा सेट हो जाता है बनाने में एक्तम आसान है, इसे बिग्मिक लेबल के लोग भी बना सकते हैं बड़े अराम से तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहले से हैं तो आपको बहुत बहुत धन्यावाद बने रही है हमारे साथ और अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो जैनल मेरे सब्सक्राइब कर लेजिए और बेल एक इंप्रेस कर लेना ताकि आने वाले हर नए वीडियो की नोटिफकेशन आपको मिलती रहे और आप देखते रहें नए से नए डिजाइन तो अगर आपको मेरे बनाए प्रजेक्ट पसंद आ रहे हैं तो अपने फैमिली मेंबर्स में अपने फ्रेंड सरकल में जरूर शेयर कीजिए ताकि आपके साथ साथ वो सब भी एंजॉय कर सको तो आइए बनाते हैं कैसे बना हैं यहां फ्रेंड्स मैंने टू के मर्टिकल में स्टिचेस डाल की तो एक सीधा एक उल्टा का बढ़र दो स्लाई का बना लिया है तो इसके बाद फ्रेंड्स यहां हम पहला फंदा उटारेंगे नेक्स्ट हम पूरी स्लाई सिधी सिधी बना लेते हैं अगर आपको फंदे बढ़ाने हैं तो आप इस सिलाई में बढ़ा सकती है यह सिलाई हूं सिर्दी सिर्दी बने लिए नेक्स्ट रो पर आगी है तो यह सिलाई हम बनाएंगे उल्टी उल्टा उल्टा बुन लेंगे हम फ्रेंस डिजाइन इतना प्यारा है इतना बारी एक सा डिजाइन है और बड़ा खुबसूरत है जैसे आप गलाप्स बनाते हो सॉक्स बनाते हो लिएडिस की उसमें बहुत ही सुन्दर लगने वाला है तो यह उल्टी स्लाई बना लिए हमने तो यहां क्या करना है पहला फंदा हम उतार लेंगे इसके बाद हमने यह दो फंदियां जो इनको इस तरह से पीछे से दो का ऐसे दो में से यह फंदा बनाना है ऐसे अब यह दो फंदियां हमारे से लाएके इसमें से हम एक फंदा ऐसे छोड़ देंगे और तूसरे फंदे को फिर से सिद्धा बन लेंगे फिर से दिखिए यह दो फंदे लेंगे इस तरह से बनेंगे यह हम छोड़ देंगे एक फंदा और नेक्स्ट वाले को दो दुबारा फिर से सिद्धा बन लेंगे थोड़ा सा ध्यान देना है और बहुत सुंदर सा डिजाइन बन के तयार करना है हमने यह दिखिए दो फंदों में से दुनों को एक साथ बन लिया फिर एक फंदा छोड़ दिया और एक फंदे को दुबारा से बन लिया पुरी सिलाई में हम इसी तरह से बनेंगे वोल्टी स्लाई पे आगे हैं तोल्टी स्लाई को हम पूरा उल्टा बना लेंगे पुरी शालब झाल झाल यह देखिए पहला फंदा उतार लिया फिर से दो फंदे ऐसे लिए सिलाई पे एक बार बुनेंगे और इसको छोड़ देंगे और एक फंदे को दुबारा से बुन लेंगे थोड़ा सा बनेगा तभी दिखेगा फैंसा आपको एक दम बार एक फिसाइन है तो थोड़ा बनने के बाद ही दिखता है हुआ है कि अ कि और था रटाथ को जो बढूएब रूर डाट रटाथ कि और ठाट बहुत रकर बहुत बद़ बोलता बनार लेंगे इस डिजाइन में फ्रेंड्स सिरफ ठोड़ा सा ध्यान रखना है जब हम यह फंदे भूनते हैं तो इनको एसे इधर से नहीं बुनना हमने यह पीछे से बुनना है ऐसे पीछे की साइड से बुनेंगे और यह दिखेए इनको ऐसे नहीं बुनना है आमने जसे ओूमने खूमने को अर उल्टी स्लाइब को उल्टा उल्टा बनार लेंगे यह दिखिए इस तरह से बड़ा प्यारा सट जरीन बनेगा इसे आप किसी भी प्रजेक्ट पर अप्लाई कर सकते हैं बहुत अंदर दिखता है यह दिखिए इस कलर में मैंने बनाती रखा है कितना सुंदर लग रहा है और एक दम बारे एक दिखाई निक बनाऊ होगए तो एक दम रेदेंए लुक देखाए तो आहिए चलते हैं वीडियो का एंड करते हैं और मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई बाई थैंक्स पर वाचिंग